25 जून 1975 आधी रात को इंडियन डेमोक्रेसी की धज्जियाँ उड़ गईं और इस देश पर डिक्टेटरशिप के काले बादल छाने लगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 352 के अनुसार 26 जून 1975 को इस देश में इमरजेंसी लग गई और ये इमरजेंसी 21 महीनों तक लगी रही। देश को बगावत खोरों से बचाने के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया हुआ ये आर्टिकल सिटीजन्स के ऊपर इतना भारी पड़ जाएगा, किसी ने सोचा नहीं था। प्रेसिडेंट फ़खरुद्दीन अहमद का एक दस्तखत, सत्ता की भागदौड़ केंद्र सरकार से निकालकर प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी के राज्य सरकार तक जा पहुँचा और कोई कुछ नहीं कर सका। इमरजेंसी के चलते आर्टिकल 19 द्वारा सिटीजन्स को दिए गए फंडामेंटल राइट्स छीन लिए गए और फिर शुरू हुआ सिलसिला इलीगल गिरफ्तारियों का और राज्य सरकार की मनमानियों का। कभी-कभी मैं भी यही सोचता हूँ कि आखिर क्यों और कैसे लगी इमरजेंसी? क्या सिटीजन्स के फंडामेंटल राइट्स छीनना इतना आसान है? और क्या हुआ उन इक्कीस महीनों में? और फिर कैसे हटी ये इमरजेंसी? जानिए राजनीति की सबसे भयंकर एपिसोड के बारे में। डाउनलोड करें कुकू एफएम और सुने audio book India during emergency, वो भी हिंदी में। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे।